गुरुदेव जो सनातन विरोधी हैं, अंकित पूछ रहे हैं, जो सनातन विरोधी हैं या आपके विरोधी हैं, उनको जवाब कैसे दिया जाए?
हाँ। हम्म। सनातन विरोधियों को सनातन की कट्टरता से ही जवाब दिया जा सकता है। सनातन विरोधी मतलब रावण के खानदान, और ये रावण कितना भी कुट पिट गया पर आगे को लोगों झुको नहीं है। रावण ने सिर काट दिए पर चढ़ा दिए सिर काट कर, झुका नहीं है। ये सनातन विरोधी भी झुकते नहीं है। तो इनके लिए तो जो है संघ ही शक्ति कलयुग है। कलयुग में संगठन बनाओ, एक चैन लंबी बनाओ, और कोई भी सनातन की बात करे उसका पूर्ण पुरजोर तरीके से समर्थन करो, तभी हम उसको जवाब दे सकते हैं। आर्य मिश्रा, आर्या मिश्रा, आपका प्रश्न अति उत्तम है। छात्रों के जीवन जीने की उचित शैली क्या होनी चाहिए? बहुत ही उत्तम प्रश्न है आपका आर्य जी। छात्रों का उचित जीवन संस्कारमय, रामचरित मानसमय। हम आपको इतना कह सकते, आठ आठ घंटे बांट लीजिए, आठ घंटे पढ़ाई, आठ घंटे सोना, और आठ घंटे में चार घंटे संस्कार चर्चा, भगवत चर्चा, भगवत भजन, और चार घंटे में अपनी निजी जीवन के खेल कूद और स्वास्थ्य संबंधी व्यवस्था। अगर छात्र जीवन अपने चौबीस घंटे को इस प्रकार अगर डिवाइड करते हैं तो ना तो पढ़ाई में अवरोध होगा, ना भगवत भजन में अवरोध होगा, ना स्वास्थ्य में अवरोध होगा, और उच्च जीवन संस्कारमय बनेगा।
कुलदीप भाटी जी हैं, अपनी बिटिया की शादी को लेकर परेशान हो रहे हैं और पत्नी के स्वास्थ्य को लेकर भी परेशान हैं।
जी
वो कह रहे हैं गुरुदेव कृपा करो।
जय हो, भगवान करें स्वास्थ्य ठीक हो जाए परिवार का। और एक बार आप दर्शन करने और पेशी करना आप बागेश्वर धाम की प्रारंभ कर दो। हम मिले या ना मिले, पर्चा आपका बने या ना बने, अब तो बड़ी अनुकंपा हो गई कि जो भी पेशी करना प्रारंभ कर देता है, नियम करना प्रारंभ कर देता है, और उसके ऊपर भगवान बागेश्वर बालाजी की बड़ी करुण कृपा हो जाती।
साधु जी हमाओ श्री सीताराम। साधु जी हम हर रोज सुंदरकांड पाठ करते हैं, क्या लड़कियां रोज सुंदरकांड पाठ कर सकती है?
क्या बात है। सीताराम सीताराम साधु जी सीताराम। बिटिया खूब कर सकन, कहूँ रोक नहीं है। हमें तो बड़ी हंसी आती है, ये भ्रम फैला दिए हैं। हनुमान जी को भाई रूप में और पिता रूप में खूब सेवा कर सकते हो, नित्य पवित्र दिनों में, पवित्र दिनों में नित्य सेवा कर सकते।